Hello friends, welcome back to my YouTube channel instructor Devannu. कैसे हैं आप सभी? Hope you are doing well. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ chemistry का एक टॉपिक, ठीक है, जिसमें माचिस की कहानी है। यूज करते हैं माचिस तो हर लोग अपने घरों में यूज करते हैं, लेकिन उसके पीछे आखिर कहानी क्या है, किसने इसे बनाया, आखिर कब इन्वेंट किया इसे, कौन है वो शख्स है जिसने इसे बनाया, या फिर माचिस कौन से रसायन से बना हुआ है जिसके कारण जब हम जलाते हैं उसे तो वो जलने लगता है। ठीक है, तो चलिए इसके बारे में हम कुछ जानते हैं कि आखिर माचिस कब, कहाँ, किसने और कैसे बनाया। 1680 ईस्वी में माचिस बनाने का प्रयास किया जा रहा था, ठीक है, लेकिन ये प्रयास किसने शुरू किया था? ये प्रयास शुरू किया था रॉबर्ट बॉयल ने, ठीक है। उन्होंने क्या किया, एक कागज पर सल्फर लगा दिया और दूसरे कागज पे सफेद फास्फोरस लगा दिया था, और उनको क्या किया था, प्रयास किया था जलाने का। उन्होंने देखा कि वो कागज का टुकड़ा जो है वो जल गया, ठीक है, कागज ने आग पकड़ ली। तो कैसे पकड़ लिया? जो सफेद फास्फोरस होता है वो कम ही तापमान पर, यानी कम ही टेम्परेचर पे वो क्या हो जाता है, आग पकड़ लेता है, ठीक है। और वो बहुत ही खतरनाक था, क्योंकि अगर सफेद फास्फोरस का यूज करते हैं तो वो कहीं भी आग पकड़ लेगा, है या नहीं। तो ये समझिए, तो उनका एक्सपेरिमेंट एक फेल होता जैसा दिखा। होता है ना कई बार कि एक्सपेरिमेंट करते हैं लेकिन सक्सेसफुल नहीं होता हुआ दिखता है, क्योंकि काफी खतरनाक हो गया। तो माचिस एक तरह से देखा जाए तो उस समय खतरनाक हो गया था। लेकिन फिर क्या हुआ, 1845 ईस्वी में लाल फास्फोरस का आविष्कार हुआ, ठीक है। रेड फास्फोरस का इन्वेंशन कब हुआ? 1845 में, 1845 में। उस समय क्या हुआ, जब लाल फास्फोरस का आविष्कार हुआ तब देखा गया कि लाल फास्फोरस जो है वो जल्दी से आग नहीं पकड़ता है, ठीक है। उसके एक गुण ये थे रेड फास्फोरस के कि वो जल्दी से आग नहीं पकड़ता, बल्कि अगर उसको रगड़ा जाए तभी वो जलता है। यानी अगर उसको मतलब किसी चीज से रगड़े, जैसे पुराने जमाने में कैसे लोग करते थे, पत्थर से आग लगाते थे, दो पत्थर ले लेते थे। जैसे सबसे पहले आग का आविष्कार किसने किया, आदि मानव ने किया। दो पत्थर के टुकड़ों को आपस में रगड़ा और फिर वहां पर उन्होंने आग जलाई, ठीक है। ये मैंने माचिस लिया है, जनरली हम ये इसे घर में यूज करते हैं, है या नहीं, घरों में ये माचिस हम यूज करते हैं। आपको पता होगा कि ये माचिस पर आखिर ये क्या लगा हुआ है जो यहाँ पर हम रगड़ते हैं तो क्या हो जाता है, आग जलने लगता है। लाइक है, ये एक chemistry का पार्ट है, मैं एक तिली निकाल कर आपको दिखा दे रही हूँ, देख लीजिए, वे बहुत सारी तिली मैंने ली है, ठीक है।
दिख रहा होगा आप लोगों को, ये तीली है, ठीक है। आखिर इस तीली पर क्या लगा हुआ है, कौन सा रसायन लगा हुआ है कि जब इसको यहाँ पर रगड़ते हैं तो ये आग पकड़ लेता है। तो ये जो आप देख रहे हैं ये लाल फास्फोरस उस पे लगा हुआ है, ठीक है। केवल लाल फास्फोरस ही नहीं, सल्फर भी लगा हुआ है। कौन से दो रसायन लगे हुए हैं? रेड फास्फोरस एंड सल्फर, दो ऐसे रसायन लगे हुए हैं जिसके कारण जब ये कांटेक्ट में आता है तो क्या पकड़ लेता है, आग पकड़ लेता है। यहाँ पे तो रेड फास्फोरस और सल्फर लगा हुआ है, लेकिन इसमें क्या लगा हुआ है जिसके कारण ये आग पकड़ता है? तो ये जो आप देख रहे हो रेड रेड, कभी आप ब्लैक भी देखते होंगे, तो ये जो आपका लगा हुआ है ये है आपका पोटेशियम क्लोरेट, ठीक है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि आखिर माचिस की तीली में कौन सा रसायन लगाया जाता है, तो आपका आंसर क्या होगा? पोटेशियम क्लोरेट। ये जो आप देख रहे हो वो पोटेशियम क्लोरेट है, एंड ये जो आप देख रहे हो वो आपका है रेड फास्फोरस एंड सल्फर, ठीक है। जब आप इसको रगड़ते हो तो वो आसानी से जल उठता है और ये खतरनाक भी नहीं होता है। क्यों? क्योंकि जब तक आप इसको कांटेक्ट में नहीं लाओगे तो वो जलेगा कैसे? आप इसे एक बार रगड़ो तभी ये जलेगा, अगर आप इसे नहीं रगड़ेंगे तो ये जलेगा नहीं। तो ये एक्सपेरिमेंट मेरा क्या हो गया, सक्सेसफुल हो गया, ठीक है। अब इसका आविष्कार किया किसने था? तो सबसे पहले रेड फास्फोरस का इस्तेमाल कर माचिस किसने बनाया था? कार्ल लुंडस्टॉन ने। कब बनाया था? 1855 में। वो कहाँ के थे? स्वीडन के। स्वीडन में उन्होंने बनाया था। अब आपको पता चला कि माचिस की तीले पे कौन से रसायन लगे होते हैं। क्वेश्चन आपका किस तरीके से बनेगा? सर्वप्रथम माचिस का प्रयास कब और किसने किया? Then your answer is Robert Boyle ने किया था। कब किया था? 1680 में, 1680 ईस्वी में किया था। सबसे पहले उन्होंने कौन से रसायन का यूज किया था? तो उन्होंने कौन से रसायन का यूज किया था? सफेद फास्फोरस और सल्फर का यूज किया था, ठीक है। आफ्टर दैट वो एक्सपेरिमेंट फेल हो गया क्योंकि वो बहुत ही खतरनाक था, अनसेफ था, इसलिए वो एक्सपेरिमेंट फेल हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री क्या होगा आपका? लाल फास्फोरस का आविष्कार कब हुआ? कब हुआ? 1845 में, 1845 ईस्वी में, ठीक है। तीन क्वेश्चन हुए। चौथा क्वेश्चन ये बनेगा, माचिस की तीली पर कौन सा रसायन लगाया जाता है? तो माचिस की तीली पर कौन सा रसायन लगाया जाता है? पोटेशियम क्लोरेट, ठीक है। क्वेश्चन आपका अगेन बनेगा कि माचिस की डिब्बी पर, ये तो तिली हो गई, डिब्बी पर कौन सा रसायन लगाया जाता है? तो माचिस की डिब्बी पे मैंने आपको दिखाया शो करके, माचिस की डिब्बी पर क्या लगाया जाता है? लाल फास्फोरस और सल्फर लगाया जाता है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन आपका बनेगा कि लाल फास्फोरस का इस्तेमाल कर कर पहली बार सेफ्टी माचिस यानी सेफ्टी Matchstick किसने और कब बनाया? तो किसने बनाया? कार्ल लुंडस्टॉन ने। कब बनाया? 1855 में।
होप सो आपको मेरे chemistry का ये टॉपिक बहुत ही अच्छा लगा हो। अगर इंटरेस्टिंग लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए।